हालो काईज, वेलकम डूट आकिया सुरी यूटिब चैनल जैसे कि आप सभी को पता है फाइनली 20 जून को रियल्मी अपने रियल्मी GT6 फ्लाक्शिप किलर स्माटफोन को इंडियन मार्केट में लाँच करने वाला है एन आज की जो हमारी वीडियो है जो फाइनल अपडेट वाली वीडियो है लाँच से पहले ये स्माटफोन के पूरे के पूरे कम्प्लीट स्पेक्स आपको बताने वालो इंडियन डिटेल यूनिट के है इस वेले इस इसकी इंडिया प्राइस पॉइंट भी ली को क्या चुकिए तो कम्प्लीट डिटेल देने वालो तो गाइस चलिए वीडियो स्टाउट करते है तो फ्रेंज वीडियो स्टाउट कर लेते हैं बिना डाइम वेस करें फटा फट से आपको अपकमिंग रियल मी जीटी स्माटफोन के इंडियन डिटेल यूनिट के कम्प्लीट फीचर्स बता देता हूँ बिल्ड डिजाइन और फ़स्ट लुक के अगर हम बात करें बैक पनल अगर आप देखोगे टिपिकल रियल मी वाल आपको डिजाइन देखने को मिलता है LTPO डिस्प्लेइ रहेगा Gorilla Glass Victors 2 की प्रोडेक्शन भी यहां पर दी जाएगी RAM & ROM के अगर हम बात करें 8256GB से बताया जारे बेस्टार्ट स्टार्ट होगा तो आपको 512GB वाला वीरेंट भी देखने को मिलेगा Dual SIM का सपोर्ट रहेगा SD card slot आपको नहीं दिया जाएगा साथी में UFS 4.0 का storage type & LPDDR 5X वाला RAM type यहां पर दिया जाएगा Performance के अगर हम बात करें जो के smartphone का सबसे बड़ा rating feature रहेगा क्योंकि यहां पर आपको Snapdragon 8S Gen 3 वाले 5G chipset मिलेगा जो के 4M technology बेस्ट रहेगा and 2-2 score आपको 1.6 million के उपर का यहां पर दिया जाएगा तो performance के मामने में smartphone काफी solid होने वाल है cameras के अगर हम बात करें तो Indian detail unit में cameras Chinese वाले के comparison में काफी upgrade करा गया है क्योंकि यहां पर आपको back में triple air camera का setup मिलेगा 50 megapixel का आपको primary sensor मिलेगा सोनी LYT808 वाला sensor रहेगा with OIS यहां पर आपको 50 megapixel का 2x tele photo lens भी यहां पर दिया जाएगा तो इपकी 32 megapixel का selfie camera भी मिलेगा Android version और UI के अगर हम बात करें तो Android 14 out of the box मिल जाएगा Realme UI में यहां पर यह रन करेगा sensors यहां पर आपको सारे दिखने को मिल जाएगे including end display fingerprint scanner, face unlock का feature sadly 3.5 headphone jack का support नहीं रहेगा लेकिन dual stereo speaker का support यहां पर दिया जाएगा battery life के अगर हम बात करें तो यहां पर आपको 55 unid image की एक बड़ी सी battery मिलेगी टैप सी port के साथ में device support करेगा 120 watt की fast charging को and order the box आपको fast charger भी देखने को मिलने वाला है so guys यह overall यहां पर आपको complete specs देखने को मिलेंगे upcoming realme GT6 smartphone के Indian retail unit में so guys अब बात कर लेते हैं आप सबसे important चीज़ के बारे में क्या कुछ price point पर हमें यह smartphone इंडियन market में start होते वे दिखेगा तो अभी एक दो दिन पहले यहां पर इसकी India price point जो leak हो का थी बताया जारा जो 8256 GB से based on start होगा जो leak price point ही हो बताया जारा 40,000 लुपीस के screenshot निकल के आया था लेकिन यह brand वाले बहुत सी बार करते हमको पता है थोड़ा जादा price point बताते देन launch जो कम price point पर करते तो मेरे सबसे 40,000 लुपीस का screenshot leak होआ था तो यह around 37,000-38,000 लुपीस के आसपास इसके real price point रह सकते है and maybe bank discount वगरा लगा कि आपको around 35,000 लुपीस के आसपास आपको देखने को मिल सकते है and अगर Realme वाले offer वगरा लगा कि भी around 35,000 लुपीस के आसपास यह smartphone को इंडियन market में launch करते है लिटरली market में यह smartphone आग लगाने वाले है तो अगर आपका 35,000 से 37,000 लुपीस के आसपास का budget है definitely यह smartphone का इंडिया launch का वेट करना तो बनता है वसे गैज़ा मुझे कम सक्षन ने बताना आप coming Realme GT6 smartphone के overall first look आपको कैसे लगे specs कैसे लगे और यह specs के साथ में आपके सबसे इसकी इंडिया price point क्या हो नीचे मुझे बताना नीचे comments में से hope consumers नहीं होगी और किस अगर आपको यह पसंद आए तो like करें, share करें चैनल को subscribe कर देना मैं मिलता आप सगने किसी फीडियो में चिप तक के लिए, thank you